डिस्क्लेमर टाइम इस वीडियो में जो जो भी मैंने पॉइंट बताया, ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बताया। यदि मैंने इस वीडियो में कोई रॉन्ग पॉइंट बता दिया तो प्लीज़ अपना सजेशन जो है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thank you hello guys, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है S M D के एक नए और फ्रेश वीडियो में। सो गाइस, इस वीडियो में मैंने वन टैप शॉट का एक फुल्ली डिटेल्स वीडियो बनाया है, कृपया करके फुल वीडियो देख के जाना। और फिर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा होने वाला है क्योंकि वन टैप शॉट का एक फुल ट्यूटोरियल आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। और ये वाला वीडियो अगर देख लिया ना गाइस, पूरा अगर देख लिया तो आपका जो वन टैप शॉट का डाउट्स है और कैसे आपका वन टैप शॉट नहीं लगता, ये फुल्ली आपका सॉल्व हो जाएगा। तो सीधा चलते हैं हमारे इंट्रो के बाद, और इंट्रो के बाद हमारे वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं।
S M D.
वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए वीडियो को ज़्यादा खींचते नहीं हो। और चलिए बढ़ते हैं हमारे पॉइंट नंबर वन के। तो पॉइंट नंबर वन है गाइस आपका डिवाइस। जी हाँ गाइस, आपका डिवाइस यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है आपका स्किल को इम्प्रूव करने के लिए, आपका वन शॉट को इम्प्रूव करने के लिए, आपका जो भी गेम प्ले है उसको इम्प्रूव करने के लिए। तो एक यहाँ पर चार्ट लगा देता हूँ मैं, इस चार्ट को आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर low end device and high end devices के फर्क मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो लो एंड डिवाइसेस में bad graphics, lag, high ping चला जाता है मैक्सिमम टाइम। मैक्सिमम टाइम मतलब पिंग, नेटवर्क का, नेटवर्क भी सही है और आपका सर्वर, जानता हूँ गरेना का सर्वर टट्टी है, फिर भी अगर सर्वर भी सही है, दूसरे मोबाइल पे सही आ रहा है, आपके मोबाइल पे ही ऐसा आ रहा है, तो यहाँ पर आपका लो एंड डिवाइसेस की वजह से भी हो सकता है ये। और हीटिंग का प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिखाई दे सकता है। और हाई एंड डिवाइसेस में ऐसा कुछ भी आपको दिखाई नहीं देगा, यहाँ पर गुड पिंग दिखाई देगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा। अगर नेटवर्क कवरेज या फिर जो है सर्वर वगैरह ठीक रहा तो यहाँ पर आपका पिंग भी सही रहेगा और हीटिंग भी नहीं होगा। तो ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ आप लोगों को, अगर आप सस्ता सा फ़ोन या फिर लो एंड डिवाइस यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपका गेम प्ले को नेक्स्ट लेवल में इंप्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी आपको दिखाई देगा। अगर मेरी मानो तो एक नया फ़ोन खरीद लो, यहाँ पर बहुत ज़्यादा फैसिलिटी आप लोगों को मिल जाएगा और आपका गेम प्ले भी बहुत ज़्यादा सुधार में आ सकता है, ठीक है ना। तो ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट, हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था फर्स्ट पॉइंट, ठीक है ना। और नेक्स्ट नंबर पॉइंट पे चलता है, वो है guys, so two number point है हमारा common sensitivity and fire button size for your device. आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मैसेज करते हो यार, सेंसिटिविटी बता दो मेरे लिए, sensitivity and fire button size बता दो हमारे डिवाइस की तरफ से। तो मैं एक कॉमन सेंसिटिविटी बता देता हूँ जो हर एक के मोबाइल में वर्क करेगा। यहाँ पर देख सकते हो कॉमन सेंसिटिविटी सबके सब आपका हंड्रेड रखना पड़ेगा। यहाँ पर जो जो भी मैंने फायर बटन साइज बताया है, इनमें से कौन सा वाला आपके डिवाइसेस में वर्क करता है ये देखना पड़ेगा। इनमें से सबको ट्राई करो, सबको ट्राई करके कौन से वाले में आपका जो है जो headshot रेट ज़्यादा हो रहा है, headshot ज़्यादा लग रहे हैं, तो वो चेक करो, चेक करके वो वाला अपने डिवाइसेस में लगा लो, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने कॉमन सा एक बता दिया जो हर एक के मोबाइल में hundred percent guys hundred percent work करेगा। तो यहाँ पर कोई सा भी फायर बटन चूज करो, चूज करके देखो, प्रैक्टिस करो कि कौन से वाले फायर बटन साइज में आपका headshot ज़्यादा लगता है, तो देख लो, देखकर अपना मोबाइल पे वो सेट कर लो, ठीक है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, सो थर्ड नंबर पॉइंट है हमारा your position and your aim position. तो सबसे पहले बात करते हैं हमारा योर पोजीशन, यानी आपका कैरेक्टर का पोजीशन क्या होना चाहिए जिसके बाद आपका headshot जो है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाए। तो यहाँ पर मैं एक फ़ोटो लगा देता हूँ। तो लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो स्टैंडिंग पोजीशन और राइट साइड में जंप टेक्निक। तो इन दोनों बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है आपके headshot लगाने पे ऊपर। अगर बंदा मिड रेंज में है तो यहाँ पर स्टैंडिंग पोजीशन बहुत ही ज़्यादा कारीगर माना जाता है, और अगर बंदा शॉर्ट रेंज में है तो यहाँ पर जंप टेक्निक बहुत ही ज़्यादा कारीगर माना जाता है। तो यहाँ पर सिचुएशन के हिसाब से आपको ये करना है ड्रैग करने से पहले, ठीक है ना, ड्रैग करने से पहले और पोजीशन होने से पहले, पोजीशन के पहले आपका एम जो होता है बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है headshot लगने के ऊपर, और एम जो है वो डिपेंड करता है आपके ड्रैग के ऊपर, कैसे आप ड्रैग करते हो। तो ठीक है, तो यहाँ पर एम और ड्रैग के बारे में मैं बता देता हूँ। यहाँ पर मैं पहले बता देता हूँ which drag technique are suitable for you and your device. जी हाँ गाइस, यहाँ पर तीन तरह की ड्रैग टेक्निक मैं बताऊंगा और ये ड्रैग टेक्निक आपको चूज करना है कौन से वाला आपको यूज़ करना है। सो, यहाँ पर मैं तीन ड्रैग टेक्निक के बारे में बताऊंगा। एक है guys direct drag in the enemy's head side, और दूसरा है अप एंड डाउन टेक्निक, और तीसरा ड्रैग विथ रोटेशन। तो यहाँ पर तीन तरह के ड्रैग होते हैं और बहुत सारे प्रो प्लेयर्स इन तीन टाइप्स के यूज़ करते हैं। बहुत सारे ऐसे होते हैं वो डायरेक्ट ड्रैग करके हेड मारते हैं, और बहुत सारे अप एंड डाउन करके, और बहुत सारे ड्रैग विथ रोटेशन या जो फिर मैं यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर आपको चूज़ करना है, चूज़ करना है कौन सा वाला ड्रैग टेक्निक आपके लिए सूटेबल है, आप कौन से वाले से ज़्यादा headshot मारते हो। तो चूज करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक ट्रेनिंग मोड लगाओ। ट्रेनिंग मोड लगा के वहां पर तीनों, तीनों पोजीशन को ट्राई करो, तीनों, तीनों टेक्निक्स को ट्राई करो, कौन से वाला ड्रैग टेक्निक आपके लिए सूटेबल है, कौन से वाले में आपका जो है ज़्यादा ड्रैग headshot लग रहा है। तो यहाँ पर तीनों टेक्निक यूज़ करो। तीनों टेक्निक के बाद आप एक घंटे या दो घंटे खेलने के बाद आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कौन से वाला ड्रैग टेक्निक मेरे लिए सूटेबल है और कौन सा वाले से मैं जो है headshot ज़्यादा लगा रहा हूँ। सो इन तीनों में से आपको कोई सा भी चूज़ करना है कौन से वाला ड्रैग टेक्निक आपके लिए सूटेबल है। तो मैंने बता दिया कैसे आपको सूटेबल पता करना है। ट्रेनिंग मोड लगाकर एक या दो, दो घंटे प्रैक्टिस करोगे और इन तीनों को अगर ट्राई करोगे कौन से वाले में आपका headshot ज़्यादा लगता है तो वही आपको चूज़ करना है, ठीक है ना। और उसके बाद चूज़ करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ड्रैग करने से पहले आपका जो है एम जो है बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। यहाँ पर ड्रैग करने के साथ ही साथ आपका एम जो है बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। तो एम क्या करना पड़ेगा, हमारे जो चांसेस है headshot लगने का चांसेस है वो बढ़ाने के लिए, ये ध्यान देना, मैं यहाँ पर चांसेस की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं बोल नहीं रहा, यहाँ पर मैं सीधा सीधा बोल नहीं रहा कि आपका यहाँ पर एम होने से headshot लगेगा ही लगेगा, ये मैं नहीं बोल रहा, ठीक है ना। तो आपको मेरी बात ध्यान से सुनना है और यहाँ पर ध्यान से समझना है मैं क्या कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं चांसेस की बात कर रहा हूँ।
तो यहाँ पर कौन सी जगह पे आपका इन रखने पर आपका जो चांसेस है headshot लगने का वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर डायरेक्ट ड्रैग के टाइम, फर्स्ट वाला देखो, डायरेक्ट ड्रैग के टाइम आपका अगर चेस्ट के ऊपर रहा, एनिमी पर बॉडी पर चेस्ट के ऊपर रहा डायरेक्ट ड्रैग के टाइम, तो यहाँ पर headshot लगने का चांसेस जो है यहाँ बढ़ जाते हैं। और अप एंड डाउन टेक्निक के बाद अपने अप एंड डाउन टेक्निक अगर यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर आपका एनिमी के सर के ऊपर आपका अगर एम होगा तो यहाँ पर headshot लगने का चांस बढ़ जाता है अप एंड डाउन टेक्निक में। और रोटेशन ड्रैग टेक्निक में अगर आपका एनिमी से बाहर आपका एम रहेगा तो यहाँ पर चांसेस बढ़ जाते हैं आपके headshot लगने में। तो यहाँ पर ध्यान देना, मैं चांसेस की बात कर रहा हूँ, मैं बता नहीं रहा हूँ यहाँ पर रखने से आपका headshot लगेगा ही लगेगा। तो यहाँ पर मैंने जो भी एम पोजीशन आप लोगों को बताया, ये यहाँ पर आपका अगर एम होगा तो यहाँ पर आपका 100 परसेंट से 80 परसेंट चांस हो जाएगा आपका headshot लगने में, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने चार चीज़ें बताई, एक है sensitivity and fire button size, दूसरा योर पोजीशन, तीसरा योर एम पोजीशन और चौथा ड्रैग टेक्निक्स। तो यहाँ पर चारों को अगर आप फॉलो करोगे तो आपका यहाँ पर ड्रैग जो है, वन शॉट जो है वो बहुत ही आसानी से लग पाएगा। और ये चारों टेक्निक अगर आप फॉलो कर लिया, आपका वन शॉट आ गया, तो पांचवा जो यहाँ पर है वो बहुत ही ज़्यादा स्किल मैटर करता है। आपका अगर ये वाला टेक्निक्स आ गया, जो जो भी मैंने अभी बताया, वन शॉट अगर आ गया, तो यहाँ पर पांचवा जो टेक्निक है वो है guys one tap and switching technique. तो जी हाँ गाइस, यहाँ पर one tap and switching technique बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है यहाँ पर नेक्स्ट लेवल तक आपका स्किल जो है वो डेवलप करने के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर एक शॉट के बाद अगर स्विच करने के बाद आप यहाँ से भाग जाते हो और फिर से वन टेप करते हो तो यहाँ पर आपका जो स्किल है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा आसानी से लगता है। तो यहाँ पर बंदे को बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप कंफ्यूज कर सकते हो इससे, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये पाँचों को आपको ध्यान से प्रैक्टिस करना है, ट्रेनिंग मोड लगाओ या फिर कोई सा भी कस्टम या फिर जो भी लगाओ, जैसे भी आपको प्रैक्टिस करना है करो। करने के बाद आपका स्किल जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगा, ठीक है ना। सो गाइस, आपको अगर बिल्कुल भी समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देखो। दोबारा देखने के बाद मैंने क्या क्या बताया, कैसे कैसे बताया समझो, बात को समझो। मेरे जो जो भी मैंने पॉइंट सारे बताया, बात को समझने के बाद आप जाकर गेम में ट्राई करो और गेम में ट्राई करने के बाद हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ गाइस, इनको ट्राई करने के बाद आपका headshot लगना चालू हो जाएगा। तो गाइस चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए bye and take care and stay home stay safe, good bye.